नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Education key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार पुलिस भर्ती को लेकर Bihar Constable, जी हाँ, की बहाली की प्रक्रियाएं निकाली गई हैं। फिर से एक बार 8415 पदों की ये वैकेंसी के लिए आवेदन मांगे जा रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि इस फॉर्म को भरते समय शायद आप लोगों ने अपना जेंडर मेल या फीमेल डाला होगा, लेकिन एक समुदाय ऐसा भी है जो कि ट्रांसजेंडर समुदाय होता है और उन्होंने यहाँ पे एक हल्फनामा दायर कर दिया है पटना हाईकोर्ट में कि इस बार की बहाली की प्रक्रिया में यहाँ पर जेंडर को लेकर ट्रांसजेंडर के जो कॉलम होते हैं उसको एक्टिव नहीं किया गया है। इसी विषय पर एक न्यूज़ अपडेट आई है जिससे मैं आपको अवगत कराना चाहूँगा और इस बहाली की प्रक्रिया में जो मामला है वो पटना हाईकोर्ट तक फिर से जा पहुँची है। चलिए लेकर चलते हैं इन सारे अपडेट पे, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल के इस रेड कलर के बटन को दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन दबा लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको पहुंचता रहे। चाहे कोई भी नोटिफिकेशन हो, चाहे किसी भी राज्य से हो, हम लेकर आ रहे हैं आपके लिए और हर वो अपडेट जिससे कि आपको अवगत होना चाहिए आपके लिए पहुंचाते हैं अपने Education key86 के चैनल के माध्यम से। तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। दोस्तों लेकर चलते हैं उस न्यूज़ अपडेट पे जहां पर सिपाही बहाली को लेकर एक थर्ड जेंडर का प्रावधान है या नहीं, ये इसके रिगार्डिंग 22 तारीख तक यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, 22 दिसंबर तक जवाब मांगा गया है। जवाब पटना हाई कोर्ट ने मांगा है और जवाब पटना हाई कोर्ट ने अपने बिहार सरकार से मांगा है। जी हाँ दोस्तों, पटना हाई कोर्ट में चल रहे एक मामले को लेकर यहाँ पर सिपाही बहाली की प्रक्रियाओं को लेकर मामले में थर्ड जेंडर यानी कि जो ट्रांसजेंडर होते हैं उनके आवेदन करने के लिए प्रावधान किए गए हैं या नहीं किए गए हैं, इस पर सरकार से जवाब तलब किया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि कोर्ट ने जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव रह चुके हैं, जी हाँ, उनसे इस संबंध में स्पष्ट रूप से जानकारी मांगी है और कहा है कि कोर्ट ने कि सचिव कोर्ट को यह बताएं कि थर्ड जेंडर के लिए इस नियुक्ति में कोई प्रावधान बनाया गया है या नहीं। यह जानकारी कोर्ट को 22 दिसंबर तक देनी है और आपको बता दें दोस्तों कि 22 दिसंबर तक आप इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए रोका नहीं जा सकता, चूँकि लास्ट डेट समाप्त होने को है और यहाँ पर आवेदन करने की जो तिथि है वो भी समाप्त हो सकती है। लेकिन अगर यहाँ पे अगर ये मामला में ट्रांसजेंडर अपनी बातों को रख पाते हैं और कोर्ट इनको सपोर्ट कर पाती है या सरकार इनको सपोर्ट कर पाती है तो एक बार फिर से लिंक एक्टिव किया जाएगा उनके लिए जो कि ट्रांसजेंडर हैं और वो भी फॉर्म भर सकेंगे इस बहाली की प्रक्रिया में। आपकी क्या राय है, आप भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि क्या इन्हें प्रावधान मिलना चाहिए या नहीं इस फॉर्म को भरने के लिए, बिहार में ट्रांसजेंडर के एक कॉलम को बढ़ाना चाहिए या नहीं। आप भी हमें अपना पक्ष ज़रूर बताएंगे यहाँ पर। दोस्तों 22 दिसंबर तक देनी है और यह मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल और न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने वीरा यादव द्वारा दायर याचिका जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए सचिव से आगामी 22 दिसंबर तक इस संबंध में हल्फनामा दाखिल करने को भी कहा है। याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया कि थर्ड जेंडर को सिपाही बहाली में आवेदन करने के लिए कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है। इस बार प्रावधान नहीं होने से थर्ड जेंडर सिपाही पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन करने से वंचित हो गए हैं। वहीं राज्य सरकार की ओर से कोर्ट को बताया गया कि चूंकि यह सरकार की नीतिगत मामला है, चूंकि इस पे कोर्ट भी कुछ नहीं बोल सकता है, ये सरकार का एक निजी मामला है और इसलिए इस मामले में सरकार का पक्ष जानने के लिए एक समय देना आवश्यक है उन्हें भी। तो यहाँ पर समय मिल सकता है सरकार को सोचने का इसके ऊपर। तो अगर ये जो बातें हैं रखी जा रही हैं, अगर ये बातें होती हैं तो यहाँ पे एक मौका मिल सकता है ट्रांसजेंडर समुदाय को आवेदन करने का। इसके बाद अदालत ने संबंधित पक्षों को सुनने के बाद राज्य सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के अवर मुख्य सचिव को हल्फनामा दाखिल करने को भी कहा है। तो ये एक अपडेट 15 तारीख का है दोस्तों, और आपको समय दिया गया है 22 दिसंबर तक, यानी कि सरकार को ये समय मिल चुका है 22 दिसंबर तक इस हल्फनामे को बताने के लिए और इस हल्फनामे पर जवाब तलब किया गया है। तो पटना हाईकोर्ट ने इस राज्य में चल रही सिपाही भर्ती करीब 8,415 पदों की इस वैकेंसी को यहाँ पर एक बार फिर से तुल दे दिया है और एक नया मामला सामने निकल कर आया है कि यहाँ पर क्या ट्रांसजेंडर समुदाय को मौका मिलना चाहिए या नहीं। इस पे आप अपनी क्या राय रखते हैं, आप भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ये तो हो गई बातें, जी हाँ, एक अपडेट को लेकर जहाँ पर नई बातें हैं, नई चीज़ें हैं, लेकिन आप ज़रा सावधान रहिए क्योंकि देखिए सिपाही बहाली की परीक्षा में 9 अभ्यर्थी आज फिर गिरफ्तार हुए हैं और ये उस दिन से चल रहा है जिस दिन से इसकी बहाली की प्रक्रियाएं चल रही हैं पीईटी की। जी हाँ दोस्तों, ये बात हो रही है 11,880 पदों की जो बहाली निकाली गई है उसकी बहाली की प्रक्रिया को, जहां पर गर्दनी बाग में इंटर कॉलेज में आयोजित हो रहे सिपाही भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा में फर्जी अभ्यर्थियों के खिलाफ पुलिस की कार्रवाई लगातार जारी है और इसी कड़ाई से सोमवार को दक्षता परीक्षा देने जाने वाले 9 अभ्यर्थी को और गिरफ्तार कर लिया गया है।
जिस दिन से ये मामला चल रहा है, ये बहाली की प्रक्रियाएं चल रही हैं, उस दिन से अगर हम देखें न्यूज़ को तो रोज़ 20, 25, 30 ऐसे अभ्यर्थी पकड़े जा रहे हैं जो कि परीक्षा तो किसी और से दिलवाए हैं, लेकिन दौड़ के लिए जब खुद पहुंच रहे हैं तो उनका बायोमेट्रिक उनसे मैच नहीं कर पा रहा है और ऐसे में उन अभ्यर्थियों को वहां गिरफ्तार किया जा रहा है। उनकी जो सदस्यता है यानी कि इस परीक्षा को लेकर उसको रद्द किया जा रहा है। अब बाद में उनको फिर कभी मौका नहीं दिया जाएगा कि वो बहाली की प्रक्रियाओं में भाग ले सकेंगे। दोस्तों, इन सभी आरोपित पर लिखित परीक्षा में अपनी जगह पर दूसरों को बैठाने का आरोप है। वहीं पर पुलिस के मुताबिक परीक्षा के दौरान जब बायोमेट्रिक जांच कराई जा रही है इनके द्वारा, तो यहाँ पे जो भी कागजात का सत्यापन हो रहा है उनके मूल कागज़ से ना तो उनकी फ़ोटो मिल रही है और ना ही बायोमेट्रिक अंगूठे का निशान मिल पा रहा है। इस फर्जीवाड़े के आरोप को केंद्रीय चयन परिषद यानी कि सीएसबीसी की ओर से संबंधित आरोपित के खिलाफ गर्दनीबाग थाने में एफआईआर दर्ज कराया जा रहा है और अभ्यर्थी के गिरफ्तार किए जा रहे हैं। वहीं गर्दनीबाग थाना के प्रभारी अरुण कुमार का कहना है कि सोमवार को कुल 1600 अभ्यर्थी ने बुलाए हैं यहाँ पर और जिनमें से 1271 अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे। इसके दौरान फर्जीवाड़े के आरोप में 9 अभ्यर्थी अलग से पकड़े गए हैं। पूछताछ के बाद मंगलवार को सभी अभ्यर्थियों को जेल भेज दिया गया है। तो ऐसे अभ्यर्थी जो कि अपनी जगह पर किसी और को बैठाकर रिटन एग्ज़ाम तो निकलवा लेते हैं, लेकिन जब उनकी दौड़ की बारी आती है, जब उनकी दौड़ने की पारी आती है तो वो खुद जाते हैं वहाँ पर ताकि कोई भी मामला ना फंसे। लेकिन अब यहाँ पर चोरी पकड़ी जा रही है, तो आप भी सावधान रहें और सतर्क रहें। खुद को अगर प्रूफ करना है तो पहले पावदान से लेकर आखिरी पावदान तक मेहनत कीजिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। देखिए, लोग कहते हैं कि पेपर लीक आउट हो जाता है यहाँ पर, उस उस विषय पर भी बिहार सरकार इस बार बहुत कड़ाई से परीक्षाएं ले रही है। जैसा कि आप 29 दिसंबर का एग्ज़ाम बिहार दरोगा मेंस का भी देखा होगा, उसका भी रिजल्ट आज शाम तक या फिर कल शाम सुबह तक प्रस्तुत कर दिया जाएगा और आ जाएगा। और एक निष्पक्ष यहाँ पर रिजल्ट आए, यही कामना करते हैं और आप लोगों की भी नौकरी निष्पक्षता से लगे, यही कामना करते हैं, ताकि जो उम्मीदवार यहाँ के लिए योग्य हैं उन्हीं को नौकरी मिल पाए। और ऐसा ना करें कि फर्जीवाड़े में फंसे किसी और को अपनी जगह बैठाकर एग्ज़ाम दिलवाएं, क्योंकि आज नहीं तो कल या तो नौकरी करते समय ये सारी चीज़ें जांच होती रहती है और उस नौकरी करने के दौरान जब आपको पता चलेगा कि आप फर्जीवाड़े के शिकार हैं और आपको नौकरी से बाहर किया जाएगा, तो वो और एक बेइज्जती जैसी महसूस कराई जाएगी आपको वहाँ पे। इसलिए आज सत्य का साथ रहिए, सत्य आपके साथ हमेशा रहेगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार। और आज के लिए इस वीडियो को इतना ही समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि क्या ट्रांसजेंडर समुदाय को मौका मिलना चाहिए या नहीं, इस पर ज़रूर कमेंट करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।